हे फ्रेंड्स तो काफ़ी क्विक रिव्यू में बात करते हैं railway man I mean the railway man की, जो कि netflix पर रिलीज की गई वाईआरएफ एंटरटेनमेंट में प्रोड्यूस कर कर बनाई गई। आप कह सकते हो कि पहली डेब्यू सीरीज है या फिर एक मिनी ऐसी सीरीज जो कि हाँ अपने बस चार एपिसोड में ही खुद का पूरी तरीके से पैकअप करवा देती है, यानी इसके सीजन टू का आपको बिल्कुल भी वेट नहीं करना है। जिस कंटेंट का जब से अनाउंसमेंट यशराज वालों ने की थी, मैं क्या हो सकता है कई सारे कंटेंट लवर बहुत ही बेसब्री से वेट भी कर रहे थे। और फिर netflix की इस डील के साथ netflix वालों ने इस शो को खुद के प्लेटफॉर्म पर जगह देते हुए ये बात बता दी कि वाईआरएफ के सारे के सारे कंटेंट उन्हीं के पास आने वाले हैं। फिर से याद दिला दूं कि मैं छोटे प्रोजेक्ट्स की बात कर रहा हूं, क्योंकि देखा जाए तो netflix वालों की तरफ से पहले वाईआरएफ पर एक डॉक्यूमेंट्री बनाई गई थी, जो कि मैं आपको हाईली रिकमेंड करूंगा कि एक बार चेकआउट जरूर करना, लेकिन उससे हटकर ये कंटेंट के मामले में उनका पहला डेब्यू ही माना जाएगा, जिसका टीजर मुझे बहुत ही ज्यादा इंप्रेसिव लगा था। और फिर ट्रेलर आया था जिसे इग्नोर करते हुए मैंने ये डिसाइड कर लिया था कि मैं इस सीरीज को देख करके अपना फाइनल जजमेंट दूंगा, जो कि इस चार एपिसोड को देख करके अब मैं हाँ बहुत ही अच्छी तरीके से दे भी सकता हूँ। और इसी के साथ साथ पहले ये भी बता दूं कि इस शो में थोड़ी सी गाली और एक ब्रेस्ट फीडिंग का सीन है, इसके अलावा पोस्टमार्टम भी है, तो आप डिसाइड कर लेना कि आपको ये सीरीज फैमिली के साथ बैठ करके देखनी चाहिए या नहीं। लेकिन मैं कहूंगा कि फैमिली को भी दिखाओ ताकि उनके आइडियाज और उस टाइम पर जो भी ये भोपाल की ट्रेजेडी हुई थी उस वक्त उन्होंने उस न्यूज को कैसे देखा था, क्योंकि मेकर्स की तरफ से टाइटल में ही ये बात क्लियर कर दी गई थी कि सीरीज का फोकस किस ट्रेजेडी के साथ साथ कौन सी सिचुएशन पर होगा, जहां पर कई सारे कैरेक्टर्स को दिखा करके सबसे पहले जो उनके कैरेक्टर के आर्क को बनाया गया है, जिन्हें हम कैरेक्टर डेवलपमेंट भी कहते हैं, तो वो बहुत ही ज्यादा जबरदस्त है। इतना कि बस आपको एक ही एपिसोड देखना है और आप इस शो से पूरी तरीके से खुद को कनेक्ट कर लोगे, जिस हिसाब से डेफिनेटली ये सीरीज आपको देखनी ही चाहिए, जो कि हर मामले में मेरी नजर में बहुत ही ज्यादा अच्छी है। क्योंकि देखा जाए तो मास लेवल पर आप अगर उनके लिए कंटेंट बनाओ तो कई सारी ऐसी ऑडियंस यानी कि क्लास ऑडियंस भी होती है, अपने स्टैंडर्ड को देखकर उस पर टाइम नहीं देती, लेकिन ऐसे कंटेंट को बनाने के लिए जिस तरीके का भाई वाईआरएफ वालों ने कदम उठाया है उस हिसाब से ये सीरीज हर किसी ऑडियंस को पसंद आएगी, जिसका अंदाजा तो अगेन आपको सीरीज देखकर ही होगा, क्योंकि कैरेक्टर आर्क के अलावा बात रही सीरीज के दिखाए गए चार कैरेक्टर्स की परफॉर्मेंस की, तो के के मेमन एक ऐसा नाम है जिन्होंने कभी अपनी परफॉर्मेंस को लेकर के हमें बिल्कुल भी डिसअपॉइंट नहीं किया, तो आपको यहाँ पर भी वो चीजें देखने के लिए मिलती है। और इसी के साथ साथ इरफान खान के बेटे बाबिल खान को लेकर के जो मेरी शिकायतें हैं उनकी परफॉर्मेंस को लेकर के यहाँ पर वो पूरी तरीके से दूर हो गई है, क्योंकि कंटेंट ही इतना ज्यादा इंटरेस्टिंग था या फिर कहूँ मेकर्स और उनका पूरा का पूरा पैशन जो उन्होंने इस सीरीज को बनाते वक्त लगा दिया। तो ऐसे में कोई भी एक्टर अपने कैरेक्टर को लेकर के बिल्कुल भी डिसअपॉइंट नहीं करेगा, चाहे बात इन चार के अलावा बाकी दूसरे दिखाए गए एक्टर्स की क्यों ना हो, यानी कि एक संदीप भैया वाला कैरेक्टर जिन एक्टर ने प्ले किया है वो भी है इसमें रिपोर्टर के रोल में, इसके अलावा जूही चावला छोटा सा रोल है लेकिन इंपैक्टफुल है, और बाकी कुछ और भी ऐसे एक्टर्स हैं जिन्हें मैं उतना नहीं पहचानता, लेकिन फिर भी उनकी परफॉर्मेंस थोड़ी ही सही सीरीज में अच्छी लगती है। और हाँ, दिव्येंदु भट्टाचार्य भी आपको एक एपिसोड के लिए ठीक ठाक सी परफॉर्मेंस देते हुए नजर आ जाते हैं। इसके अलावा वीएफएक्स, CG इन सारी चीज़ों की भी बात की जाए टाइम पीरियड के हिसाब से तो वो भी बहुत ज़्यादा अच्छी है। और ऊपर से इस शो की पूरे मेन एलिमेंट की बात की जाए तो परफॉर्मेंस इन सभी को लेकर के ये शो अपनी पेस्टिंग के लिए भी जाना जाएगा। और हाँ, इसके इमोशनल और टेंशन भरे माहौल के साथ साथ थ्रिल के एलिमेंट के लिए भी, जिससे कि आप इस शो को पूरा का पूरा खत्म किए बिना नहीं रुकोगे, भले से ही एक एक एपिसोड्स की लेंथ 40 से 50 मिनट की क्यों ना हो। क्योंकि मेरी नजर में ये शो काफी ऑनेस्टी के साथ हर सारी चीजों को कवर करते हुए खुद की कहानी के डिस्क्लेमर में फिक्शन वर्ड्स भी यूज करता है, लेकिन फिर भी आप शो देखोगे तो समझ जाओगे कि मेकर्स ने कितनी अच्छी तरीके से इन डिटेल्स को हमारे लिए इस सीरीज में डाल करके सच में काफी ज्यादा इमोशनल भी करवा दिया। क्योंकि रियल इवेंट के साथ साथ सीरीज में उन सारी चीजों को मर्ज कर कर दिखाना भी एक आर्ट ही होती है, जिसे यहाँ पर फिर से रिक्रिएट किया गया है। ऊपर से टेंशन भरा बीजीएम, डायरेक्शन, इन सब की तो ऑलरेडी मैं तारीफ कर ही चुका हूँ, इसलिए टाइम है तो अभी जाओ जाकर एक अच्छे एंटरटेनिंग शो को देखो, ताकि आपको ये बात याद रह जाए कि वाईआरएफ एंटरटेनमेंट वालों की तरफ से सीरीज का डेब्यू कितना ज्यादा तगड़ा है। जिसके बाद फिर क्या आप सीधे वक्त बनता है इसकी रेटिंग का, तो बात कर ले मास ऑडियंस की तो ए प्लस की कैटेगरी में वो लोग इस शो को रखेंगे। जिससे हटकर बात की जाए क्रिटिक्स की तो क्रिटिक्स भी इस शो को एक अच्छी खासी कैटेगरी यानी कि एक ही कैटेगरी में रखते हुए इसकी तारीफ तो करेंगे ही। और बात रही मेरी तो मैं इस शो को ए माइनस की कैटेगरी में रखते हुए फिर से एक बार याद दिला दूं कि netflix पर काफी अच्छा कंटेंट सिर्फ चार एपिसोड्स के साथ खुद को कंप्लीट करते हुए रिलीज हुआ है, इसलिए टाइम दे दो। बाकी अब देखना ना देखना आप पर डिपेंड करता है। मैंने अपना ओपिनियन the railway man की सीरीज को लेकर के दिया है। इसके अलावा फिर क्या, मैं हूं Aziz, movies talk show channel like share और Subscribe भूलना मत। मिलूंगा जल्दी दूसरी किसी वीडियो में। Till then bye.